हिमाचल प्रदेश विधानसभा के लिए 12 नवंबर को मतदान होना है और दोनों पार्टियों, जो यहाँ की मुख्य पार्टियां हैं, कांग्रेस और बीजेपी, उनका मैनिफेस्टो भी सभी लोगों के सामने है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ समरहिल में, जहाँ पे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी है और मेरे साथ यहाँ पे यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं वो मौजूद हैं। जो ये चुनाव है हिमाचल प्रदेश का, इसमें बेरोजगारी और महंगाई बड़े मुद्दे हैं। इन्हीं मुद्दों को लेकर हम यहाँ के जो यूथ है उनसे बातचीत करेंगे। उनके लिए जो बेरोजगारी है वो कितना बड़ा मुद्दा है, वो उसके बारे में बात कर, बातचीत करेंगे। चर्चा की शुरुआत में आपसे करना चाहूँगा, जो बेरोजगारी है हिमाचल प्रदेश में वो नेशनल जो औसत है उससे ज़्यादा है, 9.2% बेरोजगारी है और देश में 1.3% कम है। एज यूथ आप कैसे लेते हैं इस समस्या को और आने वाले चुनाव में आप क्या रेक्टिफाई करना चाहेंगे इसमें?
अ, जी, एक चीज़ जो आप बेरोज़गारी के बारे में बात कर रहे हैं तो मेरा बड़ा क्लियर सा मत है कि एक सरकारी नौकरी ओरिएंटेड होना, मुझे लगता है इस चीज़ का कभी भी एक सॉल्यूशन नहीं हो सकता। आप देखिए हिमाचल प्रदेश जो है वहाँ खेती-बाड़ी बहुत अच्छे लेवल पर होती है। अगर हम इस चीज़ को प्रमोट करेंगे तो किसान को भी तो रोज़गार है, उसकी खेती-बाड़ी भी तो उसके लिए रोज़गारी है। आप क्यों सरकारी नौकरियों के ओरिएंटेड होना चाह रहे हैं? तो उस तरह से तो बेरोज़गारी कभी ख़त्म नहीं होगी।
आप कैसे लेते हैं? ये ये लॉलीपॉप है क्या?
सर, मैं बीजेपी सरकार से यही पूछना चाहूँगा कि आप पिछले पाँच साल में आठ हज़ार रोजगार नहीं दे पाए तो अगले पाँच साल में आठ लाख कहाँ से देंगे आप? आप कहाँ से युवा को रोजगार देंगे? जब आप पाँच साल में खुद को प्रूव नहीं कर पाते, अगले पाँच साल में हम आप पे कैसे विश्वास कर ले कि आप रोजगार देंगे?
आप क्या सोचते हैं इस मुद्दे को लेकर?
सर, Unemployment को लेके मैं जो सोचता हूँ, मेरा मत यह है सर कि देखिए सर, जो यूरोप है सर, इंडिया में हमारे को ऐसी एजुकेशन की ज़रूरत है जो सर आर एन डी पे फोकस करे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे। वहाँ पे सर फेसबुक बना रहे हैं, वहाँ पे सर मेटा बना रहे हैं लोग। यहाँ के लोग क्या पढ़ रहे हैं आज भी? हिस्ट्री, वो कब आया था, ये कब आया था, या फिर ग्लोरी ऑफ द हिस्ट्री में डूबे हुए हैं सर। आर एन डी में एक फेसबुक में वहाँ पे मार्क जुकरबर्ग बनाता है, एलोन मस्क जैसे लोग वहीं क्यों पैदा हो रहे हैं, इंडिया में क्यों नहीं? रिसर्च एंड डेवलपमेंट में लेके हम कहाँ से इनोवेटिव हो सकते हैं, वैसी एजुकेशन की हमारे को सर आज ज़रूरत है इस यूनिवर्सिटी में।
बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है और सभी पार्टियां भी उसकी तरफ, क्योंकि ध्यान है मैनिफेस्टोज में, चाहे कांग्रेस की बात हो चाहे बीजेपी की बात हो, आप क्या सोचते हैं एज यूथ?
देखिए, एक बात तो हमको माननी पड़ेगी कि बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, हिमाचल के लिए नहीं पूरे भारत के लिए। लेकिन हम बेरोजगारी को दूर करने के लिए क्या देखते हैं, हमको सोल्यूशन देखने चाहिए। सभी को सरकारी नौकरी देना संभव है, ये नहीं हो सकता है। हमको कहीं ना कहीं स्वावलंबन की ओर बढ़ना पड़ेगा, कहीं ना कहीं स्टार्टअप्स की बात करनी पड़ेगी, तभी हम बेरोजगारी को दूर कर पाएंगे। और वो होगा कैसे, जब हमारी स्किलफुल एजुकेशन होगी, ठीक है। और दूसरी बात, जैसे अभी की सरकार जो पाँच लाख बता रही है, पार्टीज बता रही है कोई आठ लाख, ये कुछ नहीं होने वाला है। हम किसी को, सभी को सरकारी नौकरी नहीं दे सकते। हमको कहाँ जाना है, स्वावलंबन की ओर जाना है।
देखिए, जो कांग्रेस सरकार ने एक बहुत बड़ा जुमला फेंका हुआ है कि जी हम पाँच लाख नौकरियां देख रहे हैं, जिनकी सत्तर साल से सरकार थी वो पचास हज़ार नौकरियां नहीं दे पाए। तो मैं कांग्रेस से ये सीधा सीधा प्रश्न पूछना चाहता हूं कि आप पाँच लाख नौकरियां जो हैं वो पहली कैबिनेट में किस तरह से देंगे?
जैसे स्वावलंबन की बात की, स्टार्टअप्स की बात की, और हमें जॉब जॉब सीकर से जॉब गिवर वाली साइड जाना जो है वो ज़्यादा अच्छा है। हाँ, सरकारी नौकरियां आनी चाहिए। हिमाचल प्रदेश में भी हम देखें तो पैंसठ हज़ार के लगभग जो है अभी।
हमारे हिमाचल प्रदेश में पद खाली है, उनको जो है वो भरना चाहिए, उसके विषय में तो कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो पाँच लाख और आठ लाख वाली बात है, ये मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इसमें चुनावी स्वार्थ छिपा हुआ है किसी दोनों राजनीतिक दलों का।
तो जो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के यहाँ छात्र हैं उनका आ, मानना है कि जो जहाँ तक पाँच लाख का रोजगार देने का मुद्दा हो चाहे आठ लाख का हो, उससे वो कन्विंस नहीं है ज़्यादा, परंतु उनका ये साफ कहना है कि जो हिमाचल प्रदेश में सरकारी पद खाली हैं, पैंसठ हज़ार पद अभी भी खाली हैं, तो जो भी सरकार आए वो उन पदों को ज़रूर भरें, पढ़े लिखे युवा को सरकारी नौकरी मिले, यही उन सबकी मंशा है। पवन कुमार शर्मा, Sansad TV, शिमला, हिमाचल प्रदेश।